तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Indian bike driving 3D game में बाइक्स को कैसे Modify करना है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, वीडियो को अभी से लाइक कर दें क्योंकि आप लोग बात को लाइक करना भूल जाते हैं। यार ये पंखा कितने धीरे चल रहा है, लाइट बहुत स्लो है, कोई कमेंट करके इसको तेज़ करो यार, मजाक कर रहा था। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है Indian bike driving 3D game में पल्सर, बुलेट और स्प्लेंडर ये तीनों बाइक को अगर Modify कर दिया जाए तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छी लगने लगेगी देखने में, बिल्कुल ओरिजिनल बाइक की तरह। अभी तो ये बिल्कुल ओरिजिनल बाइक की तरह नहीं लगती है, थोड़ा अजीब टाइप से लगती है, मतलब कि हल्का कम अच्छी लगती है। और जो Modify कर दिया जाए इसे बिल्कुल रियल बाइक की तरह लगने लगेगी। जैसे कि अब रॉयल इनफील्ड को देख लेते हैं, जिसका कोड है नाइन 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 नाइन। तो देखिए रॉयल इनफील्ड आ चुकी है, इसकी वॉइस तो है बुलेट की तरह पर इसमें ग्राफिक्स उतने अच्छे नहीं है और ना ही उतनी अच्छी देखने में लगती है। अगर Modify करके बिल्कुल रियल बाइक की तरह बना दिया जाए तो ये ज़्यादा अच्छी लगने लगेगी देखने में। अब बात करते हैं पल्सर की, जिसका कोड है वन टू वन वन। ये देखिए पल्सर आ चुकी है। पल्सर भी उतनी अच्छी नहीं लगती है, पर अब देखते हैं स्प्लेंडर को, नाइन थाउजेंड। ये देखिए स्प्लेंडर आ चुकी है। पल्सर में तो पीछे की तरफ इंडिया लिखा हुआ है, पर स्प्लेंडर और बुलेट में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। देख सकते हैं आप यहाँ पर पल्सर में इंडिया लिखा हुआ है। तो अब बात करते हैं इसके मॉडिफिकेशन की। तो अब सिंपल सा आपको क्या करना है, वन टू वन वन फिर से डायल करना है। तो देखिए इसका कलर चेंज होकर आ जाएगा। अब बात करते हैं इसका कलर कैसे चेंज होगा। तो देख सकते हैं आप इसका मास्क का कलर चेंज हो चुका है। पहले ये पूरी नीली थी, अब ये रेड हो चुकी है। जब आप दोबारा फिर से डायल करेंगे फिर से इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो इसमें यही होता है कि केवल इसमें पल्सर ही Modify हो पाती है, कलर हल्का सा चेंज हो पाता है, बाकी और कोई बाइक्स इसमें Modify नहीं होती है। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला था। अगर आपको इस तरह से Modify करना है तो इसी तरह से कोड डायल करके दो बार कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और गेम डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।